हे गाइस देखो मार्केट ने तो अपना काम कर दिया 19,000 जाकर। अब मार्केट गिरा था नहीं गिरा था वो तो बात अलग है, लेकिन मार्केट ऑल टाइम हाई पे है, ये तो दुनिया देख रही है। तो यहाँ पर बहुत सारे ऐसे स्टॉक हैं जो गिरे हुए हैं, उनके बारे में और डीप स्टडी करो, एनालाइज करो चीज़ों को, उसको मतलब समझो कि एक तरीके से जानो उसके बारे में। बहुत सारे ऐसे स्टॉक हैं जो 50% गिरे हुए हैं, 60% गिरे हुए हैं, 70% गिरे हुए हैं, उसके बारे में जानो, इग्नोर मत करो। क्या पता वही स्टॉक जो 70% गिरा हुआ है कल के डेट में वो 700% भाग जाए तो, तो है कि नहीं है? ऐसा हुआ नहीं है, बहुत सारे स्टॉक्स ने ऐसा किया है। के पी I T देख लो, 50% गिरा था, 1000% भाग गया। बहुत सारे ऐसे स्टॉक हैं, बहुत ही सारे। तो आइए देखते हैं ये स्टॉक ऊपर से अगर हम देखेंगे तो 70% तो आपको लग रहा है, देख लीजिए 70% गिरा हुआ है, बिल्कुल बहुत ज़्यादा। ये कंपनी जो है सर्विस देने के लिए काम करती है। तो जब अगर आप देखोगे इकोनॉमिक स्लो डाउन हुआ, तो जब इकोनॉमिक स्लो डाउन हुआ तो ये सर्विसेज वाले कंपनियों को ज़्यादा नुकसान हुआ। जैसे IT sector में देखोगे तो ज़्यादातर कंपनी जो सर्विसेज देते हैं। ऑनलाइन, ऑनलाइन वाले जितने भी कंपनी, जैसे देखोगे जोमेटो, तो क्या जोमेटो खाना बनाता है? नहीं, क्या करता है? सर्विस प्रोवाइड करता है। पेटीएम, पेटीएम क्या पैसा छापता है? नहीं, क्या करता है? एक तरीके से वो सर्विस प्रोवाइड करता है। तो मतलब जितने भी सर्विस देने वाले कंपनी है सबको नुकसान हुआ है, क्योंकि भाई पैसा आ ही नहीं रहा था, पैसे का ट्रांजैक्शन रुक चुका था। फॉरेन इन्वेस्टर्स इंडिया से बाहर पैसा लेके जा रहे हैं, है कि नहीं, वो अपना पैसा बाहर लेके जा रहे हैं। तो भाई कोई पैसे के ट्रांजैक्शन ये जो सारी चीज़ों पर रुक गई थी और लोग डर चुके थे कि इकोनॉमिक में ये वो देखने को मिल रहा है, रशिया में ऐसा है, अमेरिका में ऐसा है, फिर देखोगे ताइवान में ऐसा देखने को मिला था चाइना के साथ, तो ये बहुत सारे प्रॉब्लम देखने को मिला था। तो इसी वजह से क्या हुआ कि सर्विसेज वाले बिजनेस को बहुत तगड़ा नुकसान हुआ, इसी वजह से IT index ज़्यादा गिरा हुआ। कंपनी का नाम है Quess Corp. तो रीज़न मैंने आपको बताया, और जिस तरीके से सारे स्टॉक्स गिरे हुए उस तरीके से ये भी गिरा हुआ था। तो आज के रेट में ये 70% गिरावट पे आपको देखने को मिला। कितना? 70% गिरावट पे आपको देखने को मिला। और मेरे हिसाब से ये बहुत ज़्यादा गिर चुका है स्टॉक, मतलब बहुत ज़्यादा गिर चुका है ये स्टॉक। यहाँ से गिरावट नहीं होने वाला, मुझे लगता है कि 446.50, 50 पैसे का भी हिसाब किताब रखूंगा, ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा गिर चुका है ना। अब ये इस चीज़ का फ़ायदा उठाएगा, मार्केट का ये फ़ायदा उठाएगा, फिर यहाँ से कई गुना तेज़ जो है दौड़ना स्टार्ट करेंगे, ऐसा रहेगा। आइए कंपनी के बारे में स्टडी करते हैं, थोड़ी बहुत फंडामेंटल जानकारी ले लेंगे, उससे पहले इन्वेस्टर्स का हाल जान लेते हैं। प्रमोटर्स के पास अगर आप देखोगे तो 51% हिस्सेदारी था, उन्होंने हिस्सेदारी बढ़ा दिया, 56.75% कर दिया, मतलब 57% हिस्सेदारी बढ़ा दिया। फॉरेन इन्वेस्टर्स का इन्वॉल्वमेंट अगर आप देखोगे तो इनके पास भी मतलब 17-18% का हिस्सेदा-, हिस्सेदारी है, जो कि बहुत है, बहुत है भाई। उसके साथ साथ डोमेस्टिक वालों का भी यहाँ पर इन्वॉल्वमेंट है, जो कि 6.56% है। और पब्लिक के पास कितना माल है, तो पब्लिक के पास केवल 18% है। चलो इतना ही एक्सपोजर रहना चाहिए पब्लिक के पास, जो कि ठीक ठाक है। कंपनी के पास बहुत ज़्यादा डेट है तो लोगों को लगता है कि भाई कंपनी तो कर्ज में डूब जाएगी। बैलेंस शीट में भी मैं आपको दिखा दूंगा।
यहाँ देख लेते हैं, ये देख लीजिए वन थाउजेंड करोड़ का कंपनी के ऊपर डेट है। तो ये एक टेंशन क्रिएट करता है कि सर क्या करें, एक हज़ार करोड़ का डेट है कंपनी के ऊपर। तो मैं आपको बोलूँगा देखो इसके लिए टेंशन ना लो कि कितने करोड़ का डेट है कंपनी के ऊपर, ये देखो आप लोग कि कंपनी के ऊपर रिजर्व कितना है। अगर कल के डेट में कुछ होता है, ज़्यादा टेंशन होता है कंपनी को, तो कंपनी अपना रिजर्व दे सकती है। जैसे कि यहाँ पे देखते हैं उससे ज़्यादा तो पैसा इन्होंने रिजर्व में रखा हुआ है। रिजर्व पहले एटी करोड़ का था और आज के रेट में टू थाउजेंड फोर हंड्रेड करोड़ का है। रिजर्व देख लीजिए कितना था, thirty eight, eighty eight, two hundred, two fifty, one thousand, फिर देख लीजिए आज के रेट में तो ढाई हज़ार करोड़ रुपए तो इनके पास केवल रिजर्व है भाई, ठीक है। और बीच बीच में अगर आप देखोगे तो ये अपना लोन जो है चुकाते हुए भी नजर आते हैं, देख लीजिए, है कि नहीं है। तो ये कंपनी जो है एक बहुत बड़े लेवल में काम करने की कोशिश कर रही है। कंपनी जब से आई है, मतलब एक बार तो चलना स्टार्ट किया था काफ़ी अच्छा, फिर उसके बाद फिर गिर गया कोविड, फिर ऊपर गया तो फिर गिर गया भाई। ये जो आप इन्फ्लेशन वार वगैरह अगर आप देखोगे तो फिर गिर, गिर गया है और उसके बाद फिर जो है ये स्टॉक अब चलना स्टार्ट कर सकता है। जरूरी नहीं है कल चलेगा परसों चलेगा, और ये कोई रिकमेंडेशन या एडवाइस नहीं है, एक तरीके से आपको जो है फॉर्मल इन्फॉर्मेशन आपको दिया जा रहा है एक प्रॉपर स्ट्रक्चर फॉर्म में, इन्फॉर्मेशन के तौर पर ऐसा है। क्योंकि यहाँ पर देखो मार्केट में बहुत सारी चीज़ें होती है, बहुत सारी चीज़ें होती है और सबको समझना मुश्किल होता है। कंपनी का जो पैट था, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो देखने को मिल रहा था, वो 11% घट गया था। अब देखो किसी भी कंपनी का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स घटेगा तो प्रॉब्लम तो होगा ही ना, बिल्कुल। रेवेन्यू बढ़े ठीक है, लेकिन फिर भी क्या होता है कि रेवेन्यू बढ़ा तो क्या हुआ, मार्जिन घट गया इनका। इसका मतलब क्या है, रेवेन्यू बढ़ा है और इनका पैट जो है घट चुका है। मतलब इसमें क्या होता है कि बीच का जो डिफरेंस उसको बोलते हैं, उसको बोलते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, तो ये घट जाता, इसके वजह से प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो ये सारे सर्विसेज ये लोग जो है प्रोवाइड करते हैं। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था ना सर्विसेज के बारे में, तो ये इस तरीके के हैं, ये सारे सर्विसेज ये लोग प्रोवाइड करते हैं और भी बड़े लेवल में काम करने की कंपनी कोशिश कर रही है, तो धीरे धीरे स्केल अप देखने को मिलेगा। अभी देखो प्रमोटर्स ने भी हिस्सेदारी बढ़ाई है, क्योंकि प्रमोटर्स को लग रहा है कि भाई मेरी जो कंपनी है वो बहुत नीचे का वैल्यूएशन पे मिल रहा है, तो दूसरों को तो छोड़ो, पहले तो मैं खुद ही खरीदूंगा, ऐसा है। तो मुझे लगता है कि यहाँ पर हमें टाइम देने की ज़रूरत है, टाइम देने की ज़रूरत है और धीरे धीरे मार्केट आगे जाता हुआ नज़र आएगा। तो ये कंपनी का मुझे लगता है कि दो तीन क्वार्टर रिजल्ट आपको फोकस करना होगा, कंपनी का प्रॉफिट इंप्रूव होना चाहिए, तब जो है स्टॉक्स में धीरे धीरे तेज़ी देखने को मिलेगी। अगर कंपनी का प्रॉफिट इंप्रूव नहीं हो रहा है क्वार्टर ऑन क्वार्टर, ठीक है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर, दो से तीन क्वार्टर का रिजल्ट जो है इंप्रूव होते हुए आना चाहिए, उसके बाद जो है कंपनी धीरे धीरे चलना स्टार्ट कर सकता है, ऐसा रहेगा।